सब्सक्राइब निक्तर्प संतोसी नगर रायपूर निवाशी हूँ लगबग तीन साल पहले मैंने L45 का उप्रेशन करवाय था MMIO Spirit रायपूर के अंदर डॉक्टर साहब ने मना किया था कि भी एक मैंने आप बैट रेस्ट करना लेकिन मैं किसी कारण में से ली कर पाया आठ गिन के बाद ही मुझे स्कूटर चलाना पड़ा जितके कारण दर्द वापस कमर में बैठ गिया तो अभी मैं डाक्टर तुशार बंसर जी का इनके पिता जी हमारे सेंटर में आये थे बायो डाटा सेंटर चलाता है समाज वहाँ पर उन्होंने जब जिकर किया कि मेरा बेटा तुशार बंसर है फीजियो थ्रैफी का एक बहुत बड़ा डाक्टर है तो हमने उनसे कुंटेक्ट किया तो टाइम लेकर के मैं और मेरे साथ हमारे साथी शाम गोईल जी दोनों जन आये थे ओप्रेशन का केश डाक्टर तुशार बंसर जी एक साथ नहीं लेते हैं उसके बाद भी मेरा केश इन्होंने एदल किया और दो दिन मेरे को फीजियो थ्रैपी करवाई हालागी थोड़ी तगली ज़रूर महसूई लेकिन दो दिन में मेरे को 90% रिलीव मिला तो स् मास्क को यहीं पर होस्पीटल में भून गया दम है तो घर तक साथ किलोमेटर जाने के बाद भी मुझे यह मैसूश नहीं है कि आपकी पट्टा लगाने वाला बेल्ट है वो वहीं पर भून के आ गया तो जहां स्टाफ ने मेरे को पून किया कि सर आपका बेल्ट मास्क और सब यहां छोड़ गए है तो मैं भूला ठीक करने लुगा 40-50 किलोमेटर चलाने में मुझे थोड़ी जिक्कत मैसुश होती है लेकिन 8-10 किलोमेटर स्कूटर चलाता हूं तो मुझे बिना बेल्ट के भी कोई तकलीफ नहीं है आज भी लगब 20-25 दिन हो गया मेरे को उसके मुझे बाद भी 60-65% रिलीफ पूरी तरह से मैं मैसुश कर रहा हूं इसकूटर चलाने के लिए तो डाक्टर अपने टाउरी जी है जो ममाई के हैं तो रूनों ने मना कर दिया था कि आप स्कूटर मन चलाईए कार के अंदर आप 20 किलोमेटर से ज़्यादा सफर नहीं कर प हुआ के लोगों का यह बना करता रहें करते रहें लोगों को रिलिफ मिलेगा तिसके अच्छी और क्या बात हो सकती है बहुत बहुत धन्यवाद आपका